Welcome friends in health rainbow. दोस्तों आज इस वीडियो में बात करेंगे लैट्रिन करते वक्त ज़्यादा आवाज़ क्यों आती है। आवाज़ से संबंध है कि मतलब पी, पू, ची या भों की जो आवाज़ आती है वो ऐसा क्यों आता है। इस आवाज़ का जो संबंध होता है वो कोलोन से होता है, मतलब हमारी जो बड़ी आंत होती है उससे होता है, क्योंकि ज़्यादातर जो भोजन होता है पचने के बाद लास्ट में बड़ी आंत में जाके इकट्ठा हो जाता है, जहां इसका फर्दर पाचन होता है। ये जो आवाज़ होती है, ये जो आवाज़ होती है पेट और आंतों के भीतर जो ठोस खाद्य पदार्थ होते हैं, तरल खाद्य पदार्थ मतलब पानी और गैस की गति के कारण होती है। यदि ये आवाज़ कम ध्वनि से आ रही है, मतलब ज़्यादा आवाज़ नहीं आ रही है, बिना किसी आवाज़ के यदि स्टूल पास होता है तो ये नॉर्मल होता है। काफ़ी बार क्या होता है कि ये आवाज़ जो होती है बहुत तेज़ आवाज़ आती है और ये लगातार बनी रहती है और ये मतलब रोज़ाना जब भी आप स्टूल पास करने जाते हैं हर बार आवाज़ आती है, तो हो सकता है इसके पीछे कुछ कारण हो। यदि हम कारण की बात करें तो जो कॉमन डिजीज़ होती हैं जिनकी वजह से आवाज़ आती है, पहली होती है कि आपकी आंतों में किसी प्रकार की सूजन है, मतलब आप बहुत ज़्यादा गर्म या ठंडा खाना खाते हैं या किसी बीमारी के कारण सूजन है। दूसरा हो सकता है कि आपकी आंतों में किसी प्रकार की रुकावट है, मतलब आप आते या तो में आंतें मुड़ी हुई हैं या आंतों में हार्निया है, आंतें चिपकी हुई हैं, इसकी वजह से हो सकता है। या फिर आंतों में बहुत ज़्यादा गैस बन रही है, कॉन्स्टिपेशन की या कब्ज़ की बीमारी है, आपको किसी प्रकार का इन्फेक्शन है जैसे कि दस्त वगैरह है या अन्य बीमारी है। उसके अलावा बहुत सारे लोगों में क्या होता है कि हिमोरॉइड्स, बवासीर, भगंदर और फिस्चुला फिशर की वजह से भी क्या होता है, आंतों में सूजन आ जाती है, जिसकी वजह से भी क्या होता है आंतें आपस में चिपक जाती हैं और टॉयलेट पास करते वक्त उसमें क्या होता है बहुत आवाज़ आती है। साथ साथ में यदि किसी व्यक्ति को लैक्टोज इंटॉलरेंस की प्रॉब्लम है, मतलब दूध हजम नहीं होता है, तब भी ऐसा हो सकता है। उसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को फूड एलर्जी है तो ये भी एक कारण हो सकता है। अन्य कारणों की यदि बात करें जो ज़्यादा डेंजरस होते हैं तो उनमें पहला होता है कि यदि किसी व्यक्ति को क्रोन्स डिजीज़ है या फिर अल्सरेटिव कोलाइटिस है, मतलब बड़ी आंत में किसी प्रकार का जो है बहुत ज़्यादा सूजन है, बहुत ज़्यादा आंतें चिपकी हैं या अल्सर है। साथ साथ में यदि किसी को व्यक्ति को आंतों की टीबी है या सिस्टिक फाइब्रोसिस की बीमारी है या फिर पैंक्रियास में सूजन है, सीलिएक डिजीज़ है, जिसमें क्या होता है कि व्यक्ति को गेहूं या गेहूं से बना कोई भी खाद्य पदार्थ हजम नहीं होता है, तो इन सभी बीमारियों के कारण भी आपकी आंतें जो होती हैं वो चोटिल हो सकती हैं और स्टूल पास करते वक्त आपको बहुत ज़्यादा आवाज़ आ सकती है।
तीसरा जो कारण होता है आपके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनना। ये गैस जो होती है उसका कारण होता है आप जो खाना खाते हैं उसकी वजह से हो सकता है। मतलब यदि आपने गोभी ली है, फूल गोभी, सहजन, मूली, सलजम वगैरह सब्जियां ली हैं तो उसकी वजह से हो सकता है, या फिर नारियल, नारियल का पानी, दूध या दूध के बने प्रोडक्ट, अंडा या मांस, साथ साथ में यदि आपने लहसुन जूस या बीन्स वगैरह का इस्तेमाल किया है तो इसकी वजह से आपके पेट में ज़्यादा गैस बन सकती है, या फिर आपने बहुत ज़्यादा तला हुआ चीज़ें या बहुत ज़्यादा स्पाइसी चीज़ आपने खाई है तो उसकी वजह से भी आपके बहुत ज़्यादा गैस बन सकती है, जिसकी वजह से भी आवाज़ आ सकती है। अब ये पता कैसे करेंगे कि क्या बीमारी है किस व्यक्ति को जिसकी वजह से आवाज़ आ रही है? उसके लिए आपको पहला है कि आप अपना स्टूल का एग्जामिनेशन टेस्ट करवा सकते हैं, जिससे पता चलेगा आपको कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन वगैरह तो नहीं है आंतों में, या और यदि आपको खून वगैरह भी आता है स्टूल के साथ में तो आप एफ ओ डी टी टेस्ट करवा सकते हैं, फेकल ऑकल्ट ब्लड टेस्ट भी करवा सकते हैं। साथ में अन्य जान टेस्टों की भी आपको ज़रूरत पड़ सकती है, आपके डॉक्टर आपको रिकमेंड कर सकते हैं, जैसे एल एफ टी, के एफ टी, मतलब आपका लीवर या किडनी सही से काम नहीं कर रही है। साथ में अल्ट्रासाउंड वगैरह या इंडोस्कोपी या कोलोनोस्कोपी की भी ज़रूरत पड़ सकती है। इन टेस्टों के बारे में डिटेल में जानने के लिए आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं। साथ में यदि हम बात करें कि क्या खाएंगे जिससे हमारी जो आंतें मजबूत हों, तो उसके लिए आप फाइबर डाइट लीजिए। फाइबर मतलब जो घुलनशील फाइबर, रेशा वाले खाद्य पदार्थ हैं, जैसे दालें हैं, मटर है। फलों में यदि हम बात करें कोई भी फल आप खा सकते हैं, स्पेशली केला, सेब वगैरह खट्टे पदार्थ हैं। दही वगैरह का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या आंतों को मजबूत करता है। उसके अलावा बादाम वगैरह भी आप रोज़ाना पाँच से दस बादाम खा सकते हैं, ये भी आपकी आंतों के लिए इम्पॉर्टेंट होता है। साथ साथ में आपको कुछ और भी बदलाव करने पड़ेंगे आपकी डाइट में। आपको ज़्यादा खाना एक साथ नहीं खाना, क्योंकि ये जो होता है इनडाइजेशन को बढ़ावा देता है, इसलिए आप छोटे-छोटे खाने दिन में चार पांच बार खा सकते हैं, बट बार बार ना खाएं। उसके अलावा आपको ज़्यादा खाली पेट भी नहीं रहना, खाली पेट से भी गैस बनती है। पैक्ड फूड वगैरह जो अनहेल्दी फूड है या जो, जो होते हैं ज़्यादा ऑयली फूड है, उनको अवॉइड करना है। चाय और कॉफ़ी वगैरह शराब का कम सेवन करना है। दूध और डेयरी प्रोडक्ट कम मात्रा में लेना है। साथ में ऑयली फूड जैसा हमने बात करा, तले हुए चीज़ें वगैरह को आपको कम से कम आपका सेवन करना है, जिससे आपकी आंतें जो होंगी मजबूत होंगी। और रोज़ाना आठ से दस गिलास पानी आपको ज़रूर पीना है। सो उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें। With this, thank you very much for watching Healths Rainbow.